हलो एवरिवन कैसे हैं आप में नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में गईस में आपको जीवा एरुवेदा ब्रांड के आम पाचक चूर के बारे में रव्यू दूंगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये चूरन आपकी बोड़ी को किस तरीके से फाइदा देता है इसके benefit, side effect, uses, price और dose इन सब के बारे में आज अपन डेटेल में बात करेंगे डेटेल में इसका review करेंगे तो गैस जीवा एरवेदा ब्रांड के बारे में तो आपने सुनई होगा ये अपने आप में बहुत अच्छा ब्रांड है जिसके market में काफी सारे product मिलते हैं इंडिया में इनके product की बहुती ज़्यादा sell होती है ये गैस अधिकतर आईरवेदिक product बनाता है जो की chemical free होते हैं उस वज़े से इनके setback बहुती ज़्यादा कम होते हैं जिसके कारण लोगबाग बिना किसी confusion के इनके product लोगबाग इस brand से बहुत अच्छे से अफगत भी है इससे पहले कि कई वीडियो में मैंने आपको इस brand के product का review किया है तो चलिए गैस आज आपन इसी brand के आम पाचक चूर्ण के बारे में बात कर लेते हैं ये जड़ी बुटियों से मिलकर बनाईगे का अरवेदिक कौशदी है आरवेदिक दवा है जिसको जीवा अरवेदा ब्रांच दारा मैनेफेक्चर किया गया है ये ओसेदी मार्केट में आपको powder form में मिलती है जिसका उपयोग आपके पेट से समबंदित समस्यां को दूर करने में किया जाता है गैज अगर आपको पेट से समबंदित पी यानिकी पेट से related कोई भी समस्या या दिक्कत हो जिसके आपके पेट में दर्द, गैस, एसिटिटी, बदहजमी, पाचन सक्ती बहुती ज़्यादा कमजोर है तो उस इस्तिती में आप इस चूरन का इस्तिमाल कर सकते हैं कफी अच्छा चूरन है आम पाचक चूर जो के आपके पेट की सबी दिक्कतों को दूर करने में मदद करता है इसके अंदर गैज जो ingredient मिला जाते हैं जो आपके बोड़ी को यानि के आपके पेट को कोई दिक्कत नहीं करेंगे बलके आपकी पाचन सक्टी को मजूद बनाएंगे गैसे सेडिटी से आपको तुरंत राहत देने में मदद करेंगे बात कर लेते हैं कि इसके अंदर कॉन-कॉन से इंग्रीडेंट मिलाए जाते हैं इसके अंदर के इंग्रीडेंट की रूप में जीरा, धनिया, सौंठ और सौंफ ये बराबर मात्रा में मिक्स होते हैं जो के आपके पेट से सम्बंदे समस्यां को दूर करते हैं इसको किस तरीके से लेना है वो मैं आपको बता देती हूँ इस पावडर को यानि कि चूरन के आप थोड़ी सी मात्रा ले करके इसे आप गुंगोने पानी के साथ लें गुंगोने पानी के साथ अगर आप इसका नमेत रूप से सेवन करते हैं तो आपके पेट से सम्बंदे समस्यां दूर हो जाएंगी या फिर आपको जिस तैम अगर गैस बन रही है या फिर ऐसे डिटी हो रही है उस तैम इस चूरन को गुंगोने पानी के साथ ले लें तो आपकी गैस ऐसे डिटी ठीर हो जाएगी गैस अगर आपको भूख नहीं लगती है तो यह जो पाडर है वो पाचन स्रावा को तेज़ित करके भूख को बढ़ाता है पाचन क्रिया को सामन करता है और विशाक्त पदार्तों को सरीष से बाहन निकालने में मदद करता है गैस आज़िटी और सूजन से आपको राहत देने में मदद करता है इसका प्राइस गैस काफी अफॉर्डिबल है अगर आप इसका सौ गराम का पैक लेते हैं तो यह आपको एक सो पचपन रुपए में मिल जाएगा इस्टूरं का गैस कोई साइड इफेक्ट नहीं है लेकिन इसके अंदर कोई ऐसे हामफुल केमिकल नहीं मिलाए गया है जो आपकी बोड़े को साइड इफेक्ट करें पर फिर भी डॉक्टर से कंसल्ट करके ही इस्टूरं का इस्तिमाल करें आप बोलेंगे कि स्कॉम कहां से खरीदे तो आप इसे किसी भी आयर्विदिक मेडिकल से या फिर एमिजोन से और फिलिपकार से इसको पर चेज कर सकते हैं जैसा आपको सही लगे सस्ता फोडिवल लगे वहां से आप इसको खरीज सकते हैं वो आपकी चोईस है मैं तो गईस आपको और लैन खरीदे के लिए ही सज़ेस्ट करूंगी क्योंकि और लैन यह आपको पसंद आये तो प्लीज लाइक कीजिए फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको हमारे नएने वीडियो के अपडेट मिलती रहे नएनी जानकरिया मिलती रहे और गईस बेल आइकन पट जरूर प्रेस कीजिए जिससे जो भी हम वीडियो ड जालते हैं टाइम टी टाइम आपके पास पहुंसती रहे और इस प्रोजेक्ट के रिगारिंग आपका कन्फिजन दूर होता रहे फिर भी गईस अगर आपको इस प्रोजेक्ट के रिगारिंग या किसी अधर प्रोजेक्ट के रिगारिंग कोई भी जानकरी जाननी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं हम आपके लिए हम इसा एबलेबल रहेंगे आपकी सायता जरू करेंगे So guys, gas, acidity, बदहजमी या पेट में दर्द जैसी समस्यासी परिशान है, भूख बहुती जादा कम लगती है, पाचन सकती कम जोर है इस चूरन का इस्तिमाल करें चैनल को लाइक सस्क्राइब कर दें धन्यवाद